जय हिंद आप सबों को। चलिए आज हम पढ़ रहे थे Early Man चैप्टर टू हमने Early Man पढ़ा था। Early Man का हम टू लगभग टू पेज पढ़ चुके हैं। हम लोग टू पेजेस पढ़ चुके हैं। हम स्टार्ट करेंगे how use of fire use of fire. हमने इसमें पढ़ा था कि हमारे जो Early Man थे वो फूड गेदरर थे। वो फूड गेदरर उन्हें कहा जाता था। फूड गेदरर मतलब कि भोजन का संग्रह करना। भोजन का वो संग्रह करते थे, भोजन को उपजाते नहीं थे, भोजन उपजाते नहीं थे, वो भोजन का प्रोडक्शन नहीं करते थे, इसीलिए उन्हें क्या बोला जाता था? फूड गेदरर। मतलब कि गेदरर करना, गेदरिंग। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है फूड का फूड गेदरिंग। क्या लिखा हुआ है? फूड गेदरिंग मतलब वो भोजन का संग्रहण करते थे, भोजन को ढूंढ ढूंढ के ए, जंगलों से लाते थे, कंदमूल फल को लाते थे या फिर जानवरों को का मीट का यूज करते थे। फिर हमने पढ़ा कि वो किस प्रकार के अनेक प्रकार के हथियार बनाते थे, पत्थरों से बनाते थे, हड्डियों से बनाते थे और अलग-अलग प्रकार के यूज, जिस प्रकार का यूज रहता था उस प्रकार के वो हड्डी का हड्डी को बनाते थे। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं use of fire. Use of fire मतलब आग का उपयोग। यूज ऑफ फायर का मतलब होता है क्या? आग का उपयोग। इट इज बिलीव्ड, क्या लिखा हुआ है? It is believed that either when the tools were made or in some of other way when two stones struck together. क्या बोल रहा है? It is believed, believed means क्या होता है? विश्वास करना। हम्म, that either when tools were made or to some other way when two stones struck together. हम टूल्स कैसे बनाएंगे? एक पत्थर को दूसरे पत्थर में रगड़ेंगे या फिर पीटेंगे, तभी तो टूल्स बनेंगे। तो बोल रहा है कि जब हमको टूल्स बना तो उसको हमको उसकी धार मजबूत करनी है, तो धार मजबूत करने के लिए उसको क्या करेंगे? उसको दूसरे पत्थर से उसको रगड़ेंगे। तो जब उस समय रगड़ रहे थे तो रगड़ते रगड़ते उनको उसमें स्पार्क निकला। आप देखते होंगे अक्सर हम दो पत्थरों को जोर जोर से रगड़ते हैं, जोर जोर से पीटते हैं, तो क्या होता है? उसमें से स्पार्क निकलता है, उसमें से आग निकलती है, चिंगारी निकलती है। Sparking must have taken places, उस समय भी स्पार्क होता होगा। At a result dried leaf, leaves and grass must have catch fire. है कि उस समय भी फायर निकलता होगा और जो ये लगभग जो ड्राइड जो वहाँ के जो सूखे घास थे, घास घास पत्ती थे, उस पे वो चिंगारी गई होगी और उससे आग लग गया होगा। सबसे पहले आग का आविष्कार तो इसी प्रकार हुआ ना कि जैसे अभी भी आप देखते होंगे जंगलों में अक्सर आग लग जाती है, तो वो जंगलों में अक्सर अपने आप आग लग जाती है, वहाँ पे कोई नहीं रहते हैं तब भी जब बहुत ज्यादा गर्मी रहती है तो जंगल में आग लग जाती है। होता क्या है कि वहाँ पे बहुत अधिक गर्मी होने के कारण पत्ते सब सूख जाते हैं। जब पत्ते सूख जाते हैं तो जब हवा चलती है या फिर एक चट्टान दूसरी चट्टान पे गिरता है तो उसके कारण क्या होता है, उसमें स्पार्क होता है और वहीं पे उस चट्टान पे पत्ते रहते हैं तो वो पत्ते आग को पकड़ लेते हैं। इसी प्रकार जब आदि काल में भी इसी प्रकार आग की खोज हुई होगी। This way accidentally बोल रहा है, यह accidentally accidentally our ancestors discover how to light fire बोल रहा है कि जो हम्म, अचानक से एक्सीडेंटली एक्सीडेंटली हमारे जो पूर्वज थे उन्होंने फायर को जलाना, फायर को how ancestor discover discover कर लिया how to light fire, किस प्रकार लाइट किया जाए फायर को, वो हमारे जो ancestor थे, हमारे जो पूर्वज थे, उन्होंने एक्सीडेंटली ही सीख लिया। Gradually man started using fire, तब I am जो हमारे ह्यूमन बीइंग्स थे वो क्या किए, स्टार्ट किए फायर का यूज करना। Several way to scare away wild animal, to roast meat, to protect themselves in winter. फिर उन्होंने अपने आप को आग का यूज करना सीखा। Scare scared away wild animal, जो जंगली जानवर थे उन्हें डराने के लिए, उन्हें अपने से दूर रखने के लिए, क्योंकि जब वो रात में सोते थे, कोई खम गुफा के में सोते थे तो वहां पे गुफा में जानवर भी आ जाते थे, तो वो गुफा के आगे आग जला देते थे। उससे क्या होता है कि उन्हें वहां पे जब आग जलने के कारण वहां पे कोई जंगली जानवर नहीं आते थे। मीट को रोस्ट करते थे, जो मीट होता था उसे रोस्ट करते थे। To protect themselves in winter, और विंटर में जब बहुत ठंड होती है तो आज भी हम लोग आग जला के अपने घरों में घर को गर्म रखते हैं। उसी प्रकार जब ह्यूमन बीइंग का जो प्रारंभिक स्टेज था उस समय वो लोग भी आग जलाकर अपने आप को सुरक्षित रखते थे। How to find out, how to find out, how to find out, कैसे पता करें? Do you know That even today there are people in the world who depend on forest. बोल रहा है कि आज भी, do you know, क्या तुम जानते हो, द इवन इवन टुडे, ये अभी भी, there are people in the world who depend on the forest. बोल रहा है अभी भी कुछ ऐसे पीपल हैं जो फॉरेस्ट पे ही डिपेंड रहते हैं। ऐसे भी अक्सर हमने टीवी में, न्यूज़पेपर में पढ़ा है कि अंडमान निकोबार के कुछ आइलैंड में ऐसे जनजाति रहते हैं जो अभी तक फूड गैदरर ही हैं, यानी फूड गैदरिंग करते हैं, जानवरों पे डिपेंड रहते हैं और जंगलों से फल फूल कंद खाते हैं। तो उसे बोल रहा है कि आज भी हमारे कुछ जनजाति हैं जो इस प्रकार का कार्य करते हैं। They do not settle down permanently at one place. बोल रहा है कि वो अभी तक एक जगह परमानेंट सेटल नहीं हुए हैं, वे आज भी परमानेंट सेटल नहीं हुए हैं in one place and keep wandering in search of food. बोल रहा है कि वो अभी भी फूड की तलाश में, भोजन की तलाश में एक जगह से दूसरे जगह घूमते रहते हैं, वॉन्डरिंग करते रहते हैं। ठीक है। They eat roots, fruit, tube, tubers, wild berries, fruits and even go on hunting. क्या बोल रहा है कि वो अभी भी रूट्स खाते हैं, वेरीज खाते हैं, वाइल्ड बेरीज खाते हैं, फ्रूट्स खाते हैं, कंद मूल फल खाते हैं और हंटिंग करते हैं, जानवरों का शिकार करते हैं। In the forest area of Chhattisgarh like Bastar, Surguja, life of the people, life of people is based on hunting and gathering forest produce. क्या बोल रहा है कि जो हमारे छत्तीसगढ़ में जो बस्तर और सरगुजा का एरिया है, वहाँ के people, the life of people is based on hunting. उनके उनके बहुत सारे जनजाति आज भी hunting and gathering food produce, वो आज भी जंगल से फूड, जंगल में जो फूड प्रोडक्शन होता है, पेड़ में जो फल फूल लगते हैं, जंगली फल फूल जो होते हैं, उन्हें वो क्या करते हैं, उन्हें सहेजते हैं, संभालते हैं, उन्हें खाते हैं और जानवरों का शिकार करते हैं। The study of their lifestyle help us in imagine the life of early man. बोल रहा है कि उन उन जनजातियों पर जब हम रिसर्च करते हैं, उनकी खान पान, उनके जीवन यापन, उनकी लाइफ स्टाइल देखते हैं, तब हम उससे हम अपने Early Man का कंपैरिजन करते हैं कि हमारे Early Man जो थे वो भी इसी प्रकार जंगलों में फूड का फूड गैदरिंग करते थे, हंटिंग करते थे। Beside this several things have been found from excavation. बोल रहा है कि beside this several things had been found. बोल रहा है कि जो हम लोग खुदाई करते हैं, जो पुरातत्वविद खुदाई करते हैं, जो जहाँ पे जहाँ पे जैसे हड़प्पा सभ्यता थी तो वहाँ पे खुदाई हुई, या फिर हड़प्पा हुई, मोहनजोदड़ो हुआ, चानहुदड़ो हुआ, कालीबंगा, तो ये जो हमारे ये पूरा स्थल है, जो प्रारंभिक जो सभ्यता थी उसके जो अवशेष हैं, तो जब उनकी खुदाई होती है तो वहाँ से हमें बहुत सारे वस्तुएँ प्राप्त होती है, जिससे हमें पता चलता है कि जो हमारे जो Early Man थे वो भी इसी प्रकार कार्य करते होंगे। Have been found excavation like stone tools and weapon made out of bone and of animals. बोल रहा है जो वहाँ से क्या प्राप्त होता है हमें, लाइक स्टोन, उन्हीं के जैसा जो जैसा स्टोन वो यूज करते हैं वैसा स्टोन का ही टूल्स यूज होता है, मतलब एक्सकैवेशन से हमें प्राप्त हुआ है और वेपन इस्तेमाल हुआ, वेपन प्राप्त हुआ है, तथा जो bone of animals made out of bone of animals, जो एनिमल के बोन से भी जो वेपन बनाया गया उसे भी कहीं कहीं से कुछ जगहों से प्राप्त हुआ है। कि which were made thousand of year ago, जो बना है थाउजेंड, हजारों साल पहले, thousand year, thousand of years ago. All these things help us to understand the life of early man. ये सब वस्तुएँ हमें लाइफ ऑफ Early Man के लाइफ स्टाइल को समझने में हमें मदद करती है। All these things things help us to understand the life of early man. ठीक है, ग्रुप, ग्रुप लाइफ क्या है, ग्रुप लाइफ। यहाँ देखिए ग्रुप लाइफ, Early Man, जो हमारे Early Man थे, lived in a small group and had a feel of cooperation. बोल रहा है जो Early Man थे वो lived in small groups, वो कैसे रहते थे, स्मॉल ग्रुप्स में रहते थे, and had a feeling of cooperation. और छोटे छोटे जो हमारे Early Man थे वो छोटे छोटे ग्रुप बनाकर रहते थे और एक दूसरे को कोऑपरेट करते थे। जैसे आप ग्रुप में रहते हैं तो हम हम किसी भी ग्रुप में रहते हैं तो ग्रुप को हम सपोर्ट करते हैं, ग्रुप हमको सपोर्ट करता है, हम ग्रुप को सपोर्ट करते हैं। तो कॉपरेशन, सहयोग, had a feeling of cooperation. Women and children would collect fruits, berries and grains. बोल रहा है जो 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 स्मॉल ग्रुप होता था, उसमें जो वुमेन होती थी और जो चिल्ड्रन होते थे, जो वुमेन एंड चिल्ड्रन होते थे, वो क्या करते थे? कलेक्ट करते थे, फ्रूट्स कलेक्ट करते थे, ग्रेन्स कलेक्ट करते थे और बेरीज कलेक्ट करते थे। मतलब जो फूड प्रोडक्ट जो जंगलों से प्राप्त होता था उसे कौन कौन कलेक्ट करते थे? Women and children. Men would hunt together. और मेन जो मेन पर्सन होते थे, जो मेल पर्सन होते थे, वो क्या करते थे? वो हंटिंग का काम करते थे। Some time both men and men and man and women would hunt together and the Eve call Eve collect berries. बोल रहा है कि कभी कभी वो ज्यादा का ज्यादा वुमेन एंड चिल्ड्रेन कलेक्ट करते थे ग्रेन, बेरीज, फ्रूट्स, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता था। कभी कभी मेल पर्सन भी, मेल और फीमेल दोनों, मैन एंड वुमेन दोनों मिलकर ये कार्य करते थे। This way whatever they got would be shared by all. ये लोग कलेक्ट करते थे और सब मिलके एक दूसरे को बांटते थे। नथिंग वाज सेव्ड, और कुछ भी बचाकर नहीं रखते थे। Nothing was saved. Everyone had equal right. जब वो स्मॉल ग्रुप में रहते थे और Early Man थे तो सबके इक्वल राइट थे, किसी के राइट कम या ज्यादा नहीं है। जैसे आज आप देखते हो, आप एक घर में देखते होंगे तो सबके पास समान अधिकार नहीं होता है। घर में एक मुखिया होता है जिसके पास अधिक राइट्स होते हैं और घर के पर्सन जो होते हैं उनके पास उनके स्थिति के अनुसार उनके पास राइट होते हैं, मतलब इक्वल राइट नहीं होते। जैसे हम सोसाइटी को भी देखते हैं तो सबके पास इक्वल राइट नहीं है उस, लेकिन जो Early Man थे उस समय सबके पास इक्वल राइट थे। All the things of the of the group, no one was rich or poor. बोल रहा है जो उस समय कॉपरेशन में जो जो छोटे छोटे अर्ली अर्ली जो छोटे छोटे ग्रुप में रहते थे उसमें ना तो कोई रिच था ना कोई पुअर था, सब समान थे, सब इक्वल थे। ठीक है। Why could not why could no one be rich or poor in the society of the early man. अब आप सोच के बता सकते हो कि उस समय कोई पुअर और कोई रिच क्यों नहीं था, सब इक्वल क्यों थे? आप ये सोच के बताइएगा कि क्यों ऐसी सोसाइटी, उस समय की सोसाइटी और आज की सोसाइटी में ऐसा डिफरेंस क्यों है। अगली बार अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे religious traditions and belief, religious traditions and belief. ठीक है, धन्यवाद।